हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Redmi Note 13 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन की हीटिंग की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपका मोबाइल फ़ोन हीट होता है यानी कि गर्म होता है ना, तो इसके सॉल्यूशन के लिए आपको करना क्या है। देखिए सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ना रिबूट करना है। फ़ोन को रिबूट करने के लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने ये पेज आएगा, इसमें देखिए रिबूट का ये ऑप्शन है, इसे आपको टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा। फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रिबूट करने से ये होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो वो प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाती है फ़ोन को रिबूट करने से, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, अगला काम करना क्या है कि आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है। कभी भी आप अपने फ़ोन को चार्ज करते हैं तो आपको अपने फ़ोन को चार्ज करने के लिए हमेशा अपने फ़ोन के साथ वाला ओरिजिनल चार्जर आपको यूज़ करना है। कभी कभार ऐसा होता है हम किसी भी दूसरे फ़ोन का चार्जर यूज़ कर लेते हैं ना अपने फ़ोन को चार्ज करने के लिए, इससे हमारा मोबाइल फ़ोन हीट होता है, गर्म होता है। क्योंकि देखिए दूसरे फ़ोन का जो चार्जर होता है वो हमारे फ़ोन को अच्छे से सपोर्ट नहीं कर पाता है, इस कारण मोबाइल फ़ोन हीट होता है। इस बात का ध्यान रखना है, ठीक है। एक चीज़ और ध्यान रखनी है, कभी भी आप अपने फ़ोन को चार्जिंग पे लगाते हैं तो फ़ोन को चार्जिंग पे लगा के अपने फ़ोन को इस्तेमाल नहीं करना है, इससे भी मोबाइल फ़ोन हीट होने लगता है, ठीक है। इन छोटी छोटी बातों का भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब देखिए अगला प्रोसेस आपको करना है कि, कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है हमारे फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर कभी फ़ोन में अपडेट आ जाता है तो हमें पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर अगर अपडेट नहीं होता है तो इससे हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम के अंदर भी कुछ कमियाँ आने लगती हैं। तो आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं आपको चेक कैसे करना है। देखिए सबसे पहले फ़ोन का इंटरनेट चालू रखना है। इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर ये अबाउट फ़ोन के सामने अगर इस तरीके का ये अपडेट का बटन दिखाई देता है तो इसे अपडेट पे टैप करके अपने फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके फ़ोन की हीटिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना। अब दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ बातों का और भी ध्यान रखना है। देखिए आपके फ़ोन की जो ब्राइटनेस होती है ना, इस ब्राइटनेस को कभी भी आपको बढ़ा के नहीं रखना है, मतलब कि इसे फुल नहीं रखना है, ठीक है। देखिए जिस तरीके से मेरी ब्राइटनेस यहाँ पे कम है, ठीक है, यानी कि मेरे हिसाब से ठीक है ये, तो आपको इसे उतना ही रखना है ब्राइटनेस को जितनी ज़रूरत है। इसे फुल रखेंगे तो इससे भी मोबाइल फ़ोन हीट होने लगता है, ठीक है। और देखिए यहाँ पर जो है ना आपको आपके मोबाइल फ़ोन का जो कैमरा होता है उसके अंदर अगर आप अगर आप ज़्यादा देर तक Video Recording करते हैं तो उससे मोबाइल फ़ोन हीट होने लगता है कभी कभार, ठीक है। और देखिए मोबाइल फ़ोन की फ्लैश लाइट अगर ज़्यादा देर तक चालू रह जाती है तो उससे भी मोबाइल फ़ोन हीट होता है। ये मैं आपको कुछ बातें बता रहा हूँ, इसका ध्यान रखना है, ठीक है ना। तो देखिए दोस्तों आप अपने मोबाइल फ़ोन में गेम खेलते हैं, इंटरनेट चालू करके अगर गेम खेलते हैं ना, कोई भी ऑनलाइन गेम खेल रहे हैं, तो इससे भी मोबाइल फ़ोन बहुत ज़्यादा जल्दी हीट होता है। एक बात खास ध्यान रखनी है, कभी भी आप अपने मोबाइल फ़ोन को कंटिन्यू ज़्यादा देर तक यूज़ करते हैं, जैसे कि एक घंटा, दो घंटा, तीन घंटा, यानी कंटिन्यू आपने बहुत देर तक यूज़ करा है ना, तो उसको तुरंत ही अपने फ़ोन को चार्जिंग पे नहीं लगाना है। अगर तुरंत चार्जिंग पे लगा देंगे तो मोबाइल फ़ोन डेफिनेटली हीट करेगा। आपको थोड़ा दस पंद्रह मिनट वेट करके उसको थोड़ा सा फ़ोन को रेस्ट देके तब चार्जिंग पे लगाना है, तो हीट नहीं करेगा, ठीक है। अब देखिए अगला प्रोसेस ये करना है कि मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने तो फ़ोन को रीसेट करने के लिए आपको फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर आपको सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है या फिर फैक्ट्री रीसेट, इन दोनों में से एक लिखेंगे ना, आपको फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन नीचे शो होगा, इसे टैप करना है। आपको इस पेज में नीचे इरेज ऑल डेटा पे टैप करना है, इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की हीटिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है, ठीक है। तो ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज़ करना है, इससे आपका फ़ोन का हीटिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है, देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर है ना, अपने मोबाइल फ़ोन के सर्विस सेंटर चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पर दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर में कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपका फ़ोन हीट कर रहा है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं, ठीक है।